नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक मेरे साथ। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, सबसे पहली नज़र हमारी पड़ रही है आपकी मरकरी वाली उंगली पे। देखेंगे ये मरकरी का माउंट है, बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है, शानदार दिखाई दे रहा है और इसमें आपको खड़ी रेखाएं भी स्पष्ट दिख रही है। इसका मतलब है कि जीवन काल के बुढ़ापे काल तक अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा और जो व्यापारिक बुद्धि है वो काम करेगी और जीवन में जो है, जो सेल्स मार्केटिंग के गुण हैं वो हावी रहेंगे, इसका फायदा होगा। दूसरा बात, जीवन काल के चालीसवें वर्ष के बाद से ये बुध का पर्वत शानदार स्थिति को बताता हुआ नजर आ रहा है। कहीं ना कहीं ठीक इकतालीसवें वर्ष से ऐसा योग बना रहा है कि जिस भी काम में हाथ डालेंगे उसमें ज़्यादातर पूरी सफलता अर्जित करेंगे, ऐसे योग हैं। और कहीं ना कहीं हर तरह की जो परिस्थितियां हैं उनको भली भांति समझने में माहिर होंगे और इसका लाभ कमाएंगे। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपका बुध कह रहा है, मरकरी कह रहा है कि जीवन में योजना बनाकर चलना आपके लिए विशेष सफलता लाएगा। जो भी आप कार्य करेंगे उसे बीच में अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, बल्कि पूरा अवश्य करेंगे। अब शानदार स्थिति में देखें तो वाणी की ताकत वास्तव में बहुत अच्छी है। अपनी सारी बात को एक लाइन में रख सकते हैं और ये भी बुध दे रहा है कि कहाँ पे किस प्रकार से बोलना है, अपनी बात को किस प्रकार से रखना है, किसके सामने कैसी बात रखनी है, कब उसका उचित समय है, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। और ये बुध का कमाल है। बुध इस प्रकार से सही रूप में विकसित अवस्था में है, आप खुद देख रहे हैं, देखिएगा इसको, इतना शानदार एक सही तरीके से उभरा हुआ दिखाई दे रहा है। ये इस बात का द्योतक है कि आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर हैं। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। और देखिएगा, ऐसे जो लोग होते हैं ना, ये व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता प्राप्त करते हैं।
आपका हथेली में बुध पर्वत अगर इसको दबाएं तो लचीला है और शानदार रंग बिखेर रहा है। इसका जो कलर है वो भी शानदार है। इसका मतलब है, मतलब है ठीक समय की तलाश है आपको, और समय का पूरा पूरे उपयोग करने में निश्चित तौर पे आप दक्ष हैं। और आपकी उंगली तो और भी शानदार है। यहाँ पे देखेंगे तो सीधी खड़ी है और सूर्य की जो उंगली है इसके पहले पौरवे से बड़ी है। ये इसे अत्यंत श्रेष्ठ माना जाता है। ये दो तीन चीज़ों को दिखाता है। खासकर आप जीवन में इसको प्रैक्टिकल रूप में लीजिएगा। कुछ कमियां हैं आपकी हथेली में जिससे इसका पूरा फायदा जीवन में नहीं हो रहा है, प्रत्यक्ष रूप में नहीं हो रहा है, लेकिन ठीक 41 ईयर से ज़बरदस्त उछाल ये देगा। कैसे, मैं बताता हूँ, पहले इसको जानते हैं। बृहस्पति का पर्वत इस प्रकार से हो और ये इस प्रकार से सीधा खड़ा हो और इस उंगली के पहले पौरवे से ऊपर हो, ऐसा व्यक्ति या तो उत्कृष्ट व्यापारी होता है या नौकरी कर रहा हो, चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो, अधिकारी होता है। और जीवन में उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति होता है। क्यों? दो कारण होते हैं। एक तो ऐसे व्यक्ति योजना बनाकर चलता है और उसकी कम्युनिकेशन स्किल शानदार रहती है और उसके दम पर ये व्यक्ति जो है हर क्षेत्र में सफलता की प्राप्ति करता है। दूसरा, ऐसे लोग इसलिए सफल होते हैं कि इन लोगों के अंदर अपने बलबूते पे कुछ करने वाला गुण सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में होता है। अब ये दोनों चीज आपके हथेली में है, ठीक इसलिए निश्चित तौर पे जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष से इसका जबरदस्त फायदा आपको होगा। अब भाई 41 ईयर क्यों, इससे पहले क्यों नहीं इतना ज़्यादा मिलेगा, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं क्यों? वो इसलिए आपकी जो मुख्य लकीर है, जो जीवन की रीढ़ मानी जाती है, वो है करियर और धन की रेखा। यहाँ पे करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकलकर आगे बढ़ रही है, फिर यहाँ से यूं निकल रही है, फिर यहाँ से यूं निकल रही है। अभी ये, ये अस्थायित्व को दे रही है, लेकिन चंद्रमा से प्रभावित है, धीरे धीरे बढ़ रही है, तो ठीक जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष से ये अपना प्रभाव देगी और बयालीसवें वर्ष से इसका प्रभाव डबल होगा। ठीक पैंतालीसवें वर्ष में आपका भाग्योदय हो जाएगा। ये स्पष्ट कहती है ये लकीर इन उम्रों को, इस एज को आप देखिएगा प्रैक्टिकल रूप में।
ये बता रही है कि जीवन काल के 41 ईयर से ऐसा समय बन रहा, माने सीधा सीधा व्यापार का समय बन रहा है। अगर जॉब कर भी रहे होंगे तो उसमें भी व्यापार खोजेंगे, व्यापार जैसा जो है पैसा कमाएँगे। ये बता रहा है कि ठीक जीवन काल के 41 ईयर से प्रत्येक दिन आपके पास धन आने वाला है। कितना आएगा? आपके मस्तिष्क शक्ति और आपकी योग्यता के अनुसार शानदार धन आएगा। अगर आपको वाहन का सुख प्राप्त नहीं हुआ है तो अपनी कमाई से शानदार वाहन का सुख प्राप्त करेंगे। अगर अपने घर का सुख नहीं पाया है, ठीक इकतालीस से लेके पैंतालीसवें के बीच में अपना शानदार घर की प्राप्ति करेंगे, सुख भोगेंगे। और अगर अपना व्यापार है तो उसे बढ़ाएँगे, उसमें उन्नति करेंगे, उसको फैलाएँगे, ब्रांड बनकर उभरेंगे। नहीं है तो व्यापार को स्टेब्लिश करेंगे। ये बता रहा है। अब ये आपके कुछ सवालों के जवाब दे रहा है। किन किन? बिजनेस, जॉब एंड मनी। ये जो सवाल हैं आपके, ये दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जब तक इसमें अस्थायित्व तो नहीं आया है तब तक क्या रहेगा? चाहे धन का मामला है, चाहे करियर का मामला है, इसमें अस्थायित्व तो रहेगा। कार्यों में विलंब होना, कार्यों का समय पे पूर्ण न होना, कहीं ना कहीं चीज़ों में संघर्ष रहना, ये चीज़ें रहेंगी और इसका प्रभाव जीवन के तमाम आयामों पे ज़रूर पड़ेगा, ये स्पष्ट दिख रहा है। ठीक, अब यहाँ पे देखेंगे, इस लकीर के अलावा अगर आप देखेंगे तो धीरे धीरे एक रेखा, दो रेखा, तीन रेखा, चार रेखा, ये सारी रेखाएँ कहाँ जा रही हैं? बुध की ओर जा रही हैं। ठीक, अब ये फल कैसे देंगे? देखिएगा, निश्चित तौर पे ये 41 ईयर से ही फल देना शुरू करेंगे। दो दो तीन तीन वर्ष के बाद जो है ज़बरदस्त उछाल देंगे। एक से ज़्यादा स्रोतों से आपके पास धन आने बैठ जाएगा और अच्छा खासा धन आएगा। ठीक, आ, लेकिन ये रेखाएँ देखेंगे, अगर ये रेखा ना हो जैसे आपकी हथेली में है और केवल ये रेखा हो तो ये जेल जाने के योग बनाती है। लेकिन जब करियर और धन की रेखा से ये रेखा निकलती है तो इसका ज़बरदस्त फ़ायदा होता है और यही चीज़ आपकी हथेली में ये दिखा रही है। ठीक है ना? आप देखिएगा, लेकिन एक चीज़ है, क्या चीज़ है? बृहस्पति कमज़ोर, सूर्य कमज़ोर, और इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो हथेली में रेखाओं का जाल और शुक्र का नुकीला नुमा उठाव होना।
ये थोड़ा गड़बड़ करता है और धीरे धीरे अगर इसकी वृद्धि हो जाए तो जीवन में कठिनाइयाँ शुरू हो जाती हैं और ये शुरुआत कहीं ना कहीं दे रहा है। जाल जैसे जैसे बनता जाता है, सबसे पहला प्रभाव इसका आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे पड़ता है। कहीं ना कहीं उलझन में मन आने बैठ जाता है, कन्फ्यूजन जीवन में होने बैठ जाती है, व्यक्ति दुविधा में आने बैठ जाता है और जो उसकी निर्णय लेने की ताकत है, डिसीजन लेने की क्षमता है, वो हल्के धीरे क्षीण होने बैठ जाती है। दूसरा इसका प्रभाव रिश्तों पे पड़ता है, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे वो परिवार का रिश्ता हो, चाहे वो कुटुंब का रिश्ता हो। इन रिश्तों का, इन रिश्तों में सामंजस्य की कमी आने बैठ जाती है या इन रिश्तों का जो पूरा सुख है, मानी सीधा सीधा कहें तो मैरिड लाइफ है, फैमिली लाइफ है, इस पे प्रभाव पड़ता है। उसका जो पूरा सुख है, उसके सुख के आगे परिस्थितियाँ खड़ी होने बैठ जाती हैं। और ये कुछ आपके सवाल भी थे, ठीक है ना। तीसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है। अब हमेशा नहीं रहता है ये, जब तक इनका प्रभाव रहेगा तब तक जीवन में आप प्रभावित होंगे। स्वास्थ्य पे कैसे पड़ता है? चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, इसमें हल्के विकार आने शुरू हो जाते हैं। और चौथा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। आर्थिक रूप से ये आपको बीमार की ओर धकेलती है, मानी दरिद्रता की ओर। जो परिपूर्णता आनी चाहिए थी उसमें कमी, अनस्टेबिलिटी और अस्थायित्व। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका आपकी डेवलपमेंट और आपकी प्रोग्रेस पे पड़ता है। आपका सफलता का स्तर को ये घटाने बैठ जाती है, जीरो की तरफ ले जाने बैठ जाती है। अब इस चीज़ को सबसे पहले ठीक करना पड़ता है। क्या है इसका उपाय? हमारा काम उपाय देना है, करना आपका काम है, तभी फायदा होता है। इसका दो उपाय हैं और दोनों एक साथ करने जरूरी होते हैं। इसमें किंतु परंतु नहीं होता, विधि एक ही है, इसी विधि से करना है। सबसे पहले आपको दिव्य योग ध्यान की जो ऑडियो दूंगा उसको करेगा। दिव्य योग ध्यान क्रिया करना है और वनस्पति स्नान करना है, ठीक। ये दो चीज़ें जरूर करनी है। अगर आप वनस्पति स्नान, दिव्य योग ध्यान क्रिया करते हैं तो धीरे धीरे इसका प्रभाव खत्म होगा। लेकिन पूर्ण रूप से कब खत्म होगा? ढाई साल में, क्योंकि इसका प्रबल प्रभाव ढाई साल तक बना रहेगा।
जो एक्चुअल है वो है, लेकिन पीड़ा कम देगा। हाँ, उसके बाद पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगा, ये स्थिति दिख रही है। अब दूसरा देखें, यहाँ पे आपके मैंने marriage life, family life, career life, business, job and money सब के बारे में बता दिया है। अब हथेली की अन्य चीज़ों को देखते हैं। यहाँ पे देखें, ये सीधी खड़ी है, लीडरशिप की क्वालिटी अच्छी रहेगी। ये सीधी खड़ी है, मेहनती बहुत ज़्यादा है, कर्म में विश्वास रखने वाले हैं और कायरता नहीं दिखाई दे रही, जो शानदार चीज़ दिख रही है। यश पाने की इच्छा भी अच्छी रहेगी। यहाँ पे दोनों बराबर हैं, धन और यश की भूख है। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है और आपका वास्तविक लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है, जो अच्छी बात है। इसके बारे में हमने बता दिया है। अब चलते हैं हम अंगूठे पे। शानदार अंगूठा है आपका। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी स्पष्ट दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हम करें, यहाँ पे आपकी हृदय की लकीर सीधी सीधी इस प्रकार से आ रही है और इस पे देवगुरु बृहस्पति का और शनि दोनों का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है, जो आपकी महत्वाकांक्षाओं को बढ़ा रहा है और स्पष्ट बता रहा है आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्तित्व के धनी होंगे। आपकी सोच बहुत आगे बढ़ने की रहेगी और आपकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और एन के प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे, ये स्पष्ट बताती हुई नजर आ रही है। जैसे जैसे ये रेखा अगर स्पष्ट हो जाती है और हृदय रेखा पे मिल जाती है, थोड़ा दाम्पत्य जीवन के बारे में सजग रहिएगा। मैं एक उपाय दे रहा हूँ, दिव्य सूर्य क्रिया, उसमें मंगल का उपाय दे रहा हूँ, उसको जरूर करेगा तो कहीं ना कहीं चीज़ें बेहतर होंगी। मस्तिष्क रेखा बड़ी अच्छी है, मानी आपका बौद्धिक स्तर वास्तव में बहुत अच्छा है, एक विवेकवान व्यक्तित्व है और अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सोचते रहना, जीवन काल के लिए योजनाएं बनाते रहना, ये शानदार रहेंगे। क्रिएटिव माइंड आपका दिखाई दे रहा है, इसका लाभ होगा। यहाँ पे जीवन की रेखा पूरी तरह से पीछे की ओर झुक रही है, परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी, इसका लाभ होगा। और कहीं ना कहीं जीवन में चाहे धर्म का मामला हो, अध्यात्म का मामला हो, या जिसको हम कहते हैं यात्राओं का मामला हो, इसमें शानदार लाभ मिलेगा। पैतृक संपत्ति होगी तो शानदार जो है स्थिति दिखा रहा है। ये सारी रेखाएं हमने देख ली है, इन रेखाओं को भी हमने स्पष्ट रूप में देख लिया है।
यहाँ पे तीन रेखाएँ उभर रही हैं, लेकिन तीसरी रेखा बहुत कम है। तो इसका मतलब है कि अभी स्वयं की मेहनत, स्वयं के परिश्रम से श्रेष्ठ सफलता दिखा रही है, लेकिन बाद में इसके हल्के परिणाम बदलेंगे, उस टाइम देख लेंगे हम। शुक्र का पर्वत, आपका शुक्र का पर्वत अभी थोड़ा ज़्यादा उभरा हुआ है। ऐसे में व्यक्ति किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहा होता है, चिंता भी कर रहा होता है, तब जाके ये ज़्यादा उभरता है। और कभी-कभी जो है संघर्ष व्यक्ति के जीवन में जब ज़्यादा आता है तो उसका तनाव बढ़ने के कारण ये चीज़ उभरती है। बहुत ज़्यादा मेहनत करने पे, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पे भी अभाव की स्थिति को ये दिखाता है। लाख कोशिश करने पर, सारे साधन होने के बावजूद भी जो वास्तविक सुख है उसमें ये कमी करता है। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया बहुत अच्छी चीज़ है, इसको ज़रूर करेगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल आपका शानदार है। इसका मतलब है आने वाले समय में इसका ज़बरदस्त फायदा होने वाला है। पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और इसका लाभ होगा। यहाँ पे अगर देखें तो इस प्रकार से जो है चिन्ह बनते हुए स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। मतलब जो नीचे रेखाएँ जा रही हैं अध्यात्म की तरफ आपको बना रही है, आपको प्रोग्रेस के दे रही है और कहीं ना कहीं जो है ऐसी नॉलेज दे रही है कि उसका टीचिंग तक दे सके। साथ साथ में कुशल प्रशासक के गुण दे रहे हैं। व्यापार करेंगे तो चौतरफा फायदा, नौकरी कर रहे हो तो आने वाले ढाई सालों के बाद बहुत बड़ी पदोन्नति दिखाई दे रही है। लेकिन अभी शनि की तरफ झुक रहा है, परिवार को लेकर कुछ समय तक थोड़ी चिंताएँ दिखाई दे रही हैं या हल्की पारिवारिक परेशानी रहेगी, हल्के रूप में चिंता करने वाली बात नहीं रहेगी। अभी ये साधारण अवस्था में है, आपके अंदर भी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की ये कोशिश कर रहे हैं। तो इसको ठीक करने के लिए जो है भगवान विष्णु की आराधना करें तो निश्चित तौर पे जो है ये ठीक होंगे और आपको लाभ मिलेगा। बाकी क्रिया मैं दे रहा हूँ, उसको जरूर करेंगे आप। अब धीरे धीरे देखेंगे यहाँ पे इस प्रकार से जो है चिन्ह बन रहा है, जो हल्का डमरू का चिन्ह है। अभी पूर्ण नहीं हुआ, लेकिन पैंतालीसवें वर्ष के बाद छियालीसवें से ऐसी स्थिति आ रही है कि धन ऐसा आ जाएगा कि कुछ आप सामाजिक कार्य कर सकें। या तो मंदिर का निर्माण दिखाई दे रहा है या जो है वही आपका जो है धर्मशालाएँ वगैरह, ये आपके हाथों द्वारा होंगी, ये स्पष्ट दिख रहा है। और ज़रूर करिएगा, आपके पास योग्यता आने वाली है, इसका लाभ उठाइएगा।
थोड़ा सा बेवजह की चिंताएँ अभी कुछ समय तक रह सकती हैं या कुछ ना कुछ ऐसी वजहें बन सकती हैं जो थोड़ा तनाव की स्थिति है। सूर्य में लकीरें अच्छी हैं, लेकिन सूर्य अभी पूरी तरह से पावर नहीं दे पा रहा है। इसका मतलब जितना प्रयास आप कर रहे हैं, उतने प्रयास सफल नहीं हो पा रहे हैं। इसका मतलब जितना मेहनत आप कर रहे हैं, जितना परिश्रम कर रहे हैं, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट नहीं मिल पा रहा है। इसका मतलब है जो क्वालिटी आपके अंदर है, जो योग्यता आपके अंदर है, उस तरह से चीज़ें उभर नहीं रही हैं। जिस प्रकार से निखर के आनी चाहिए थी, वो निखर के नहीं आ पा रही है। इसका मतलब है एक सहजता से, एक सरलता से वास्तविक रास्ता नहीं मिल पा रहा है। क्या करना चाहिए? मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, इस क्रिया को जरूर करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ होगा। चंद्रमा धीरे धीरे उन्नति की ओर आ रहा है। अभी तो थोड़ा अनबैलेंस दिखाई दे रहा है, लेकिन उन्नति की ओर आ रहा है। एक डेढ़ साल के बाद ही आप देखेंगे आपका मन एकाएक बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, कॉन्फिडेंस लेवल अपनी अच्छे स्तर पर पहुंच जाएगा और शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है वो भी बढ़िया हो जाएगा और कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी आपके अंदर बहुत ज़्यादा आएगी, आप क्रिएटिव बहुत ज़्यादा रहेंगे और सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और दो सालों के होते होते जो महिलाओं का सहयोग है वो अनायास मिलने बैठ जाएगा। आपका चंद्रमा इस रूप में आगे आ रहा है, बहुत शानदार चीज़ों को बता रहा है। देखिएगा, मैंने आपकी हथेली का बृहद विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय मैं इसी के अनुसार विधिवत तरीके से दे रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें, निश्चित रूप से बहुत अच्छा फ़ायदा आपको होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।